पहले हमारे बाल तब सफ़ेद होते थे जब हम बूढ़े हो जाते थे, लेकिन आजकल क्या देखा जा रहा है, बच्चे हों या बड़े, बालों का सफ़ेद होना और झड़ना आम प्रॉब्लम बन चुकी है। हर दूसरे बंदे में ये प्रॉब्लम पाई जा रही है। इसका सबसे बड़ा कारण है बहुत ही ज़्यादा केमिकल का इस्तेमाल करना और दूसरा हार्ड वाटर का इस्तेमाल करना। आज हम हर्बल मेहंदी तैयार करेंगे जो हमारे बालों को झड़ने से बचाएगी, हमारे बालों को ड्राई होने से बचाएगी और हमारे बालों में डार्क ब्राउन शेड देगी। आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जो ये कहते हैं कि हमें डार्क ब्राउन शेड चाहिए, हमें ब्लैक कलर नहीं चाहिए। तो आज की वीडियो ध्यान से देखिए, मैं आज आपको बताऊंगी कि आप अपनी मेहंदी में क्या-क्या चीज़ों को ऐड कीजिए जिससे आपको डार्क ब्राउन शेड मिले और आपके बालों में किसी तरह का कोई भी नुकसान ना हो। नमस्ते जी, मेरी यूट्यूब फैमिली को मेरी तरफ से प्यार भरी नमस्ते। आप सभी का आपके अपने channel beauty with nature by Sunita Saini में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे। तो इस हर्बल मेहंदी को हम कैसे तैयार करेंगे इसकी जानकारी ले लेते हैं हम अपनी वीडियो में। तो चलिए अपनी हर्बल मेहंदी तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हमें चाहिए एक चम्मच आंवला पाउडर। आंवला बालों का झड़ना रोकता है, बालों की ग्रोथ में हेल्प करता है, हमारी स्कैल्प के लिए भी अच्छा होता है। जब हमारी स्कैल्प स्वस्थ रहेगी तो हमारे बाल भी स्वस्थ रहेंगे। ठीक है जी। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच bhringraj पाउडर का। ये हमारे बालों के लिए टॉनिक है, बालों का झड़ना रोकता है और हमारे बालों को असमय सफ़ेद होने से बचाता है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच शिकाकाई पाउडर का। ये भी हमारे बालों को झड़ने से बचाती है, हमारे बालों को बढ़ाने में हमारी हेल्प करती है और हमारे स्कैल्प को ड्राई होने से बचाती है। ठीक है जी। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच मेथी दाना पाउडर का। आपने मेथी को पीस लेना है, आपका मेथी दाने का पाउडर तैयार हो जाएगा। ठीक है जी। मेथी हमारे स्कैल्प के ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाती है, जिससे हमारे बालों को अंदर से मजबूती मिलती है। जिन लोगों के बाल छोटी उम्र में सफ़ेद हो रहे हैं, अगर वो मेथी दाने का इस्तेमाल करेंगे तो ये हमारे बालों को असमय सफ़ेद होने से भी बचाता है। ठीक है जी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी मेहंदी। मैंने सिर्फ रूट्स में लगानी है, इसीलिए मैं थोड़ी मेहंदी का इस्तेमाल कर रही हूँ। लेकिन अगर आप अपने पूरे बालों में मेहंदी लगाना चाह रहे हो तो आप इसकी क्वांटिटी को बढ़ा दीजिए। ठीक है जी।
मेहंदी हमारे बालों में कंडीशनिंग करती है, हमारे बालों को सिल्की बनाने में हमारी हेल्प करती है। अब पहले हम इन सभी इंग्रेडिएंट को मिक्स कर लेंगे। अब हम इसका घोल तैयार करेंगे। इसका घोल तैयार करने के लिए मैंने चाय पत्ती को पानी में उबाल लिया था, मैंने वो वाला पानी लिया है। आप सादे पानी से भी इसके घोल को तैयार कर सकते हो, ठीक है जी। अब इसको हमने घोल के तीन से चार घंटे रख देना है। अगर आप पूरी रात रख सकते हो तो बहुत ही अच्छी बात है, आपके बालों में और भी अच्छा कलर आएगा, ठीक है जी। मैंने सिर्फ तीन से चार घंटे ही इसको भिगोया है, ठीक है जी। देखिए मेहंदी तैयार है। अब मैं अपने बालों में अप्लाई करूँगी। पहले आप मेरे बालों का कलर देख लीजिए। मेरी रूट्स वाइट हैं, मैं इनके ऊपर आपको लगा के दिखाऊंगी। फ्रेंड्स, अगर आप नेचुरल तरीके से अपने बालों को काला करना चाहते हो तो मेहंदी बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। लेकिन कई लोग बोलते हैं हमारे बस के नहीं होते इतने झंझट करने, तो फिर वो केमिकल ही इस्तेमाल करेंगे। ये हमारे बालों को काला तो करती है, इसके साथ साथ हमारे बालों को सॉफ्ट मुलायम भी बनाती है। ये हमारे स्कैल्प को अच्छा करती है। जब हमारी स्कैल्प अच्छी होगी तो हमारे बाल अपने आप ही अच्छे आएंगे। आज की मेहंदी हमारे बालों को काला भी करेगी और हमारे बालों को झड़ने से भी बचाएगी, क्योंकि आजकल झड़ने की समस्या भी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। बाल इतने ज़्यादा झड़ते हैं, जब हम शावर लेते हैं तो जो जाली के ऊपर बाल आकर इकट्ठे हो जाते हैं उनको देख के दिल को कुछ होने लग जाता है कि अरे यार इतने बाल निकल रहे हैं, हम तो गंजे हो जाएंगे। लेकिन अगर आप केमिकल का कम इस्तेमाल करके ऐसे हर्बल चीज़ों का इस्तेमाल करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, आपके बाल केमिकल से होने वाले नुकसानों से बच जाएंगे। फ्रेंड्स, ये वाली मेहंदी हमारे बालों को डार्क ब्राउन शेड लेकर आएगी, काला नहीं करेगी। अगर आप अपने बालों को बहुत ज़्यादा काला करना चाहते हो तो मैंने इंडिगो को किस तरह अपने बालों में लगाई है जिससे आपके बाल नेचुरल ब्लैक हो जाएं, वो वाली वीडियो भी डाल रखी है, आप चेक कर सकते हो, ठीक है जी। आपने इस मेहंदी को कम से कम तीन घंटे अपने बालों में छोड़ना ही छोड़ना है, तभी आपको इसके अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। अपने बालों को झड़ने से रोकने के लिए इसमें मैंने जो इंग्रेडिएंट ऐड किए हैं वो आपकी स्कैल्प के अंदर अच्छी तरह चले जाएं, तभी तो वो अपना वर्क करेंगे, तभी आपको बालों के झड़ने की समस्या से छुटकारा मिल पाएगा और तभी आपको आपका मनपसंद कलर भी मिल पाएगा। इसीलिए कम से कम तीन घंटे मेहंदी को अपने बालों में लगाकर छोड़िए। उसके बाद सादे पानी से वॉश कर लीजिए। बाद में आप ऑयलिंग करके फिर शैम्पू कीजिए, ना तो आपके बाल ड्राई होंगे बल्कि आपके बाल बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएंगे, ठीक है जी। देखिए मेरी मेहंदी लग चुकी है, अब मैं आपको वॉश करने के बाद दिखाऊंगी, ठीक है जी।
देखिए वॉश करने के बाद रिज़ल्ट देख लीजिए, बहुत ही अमेजिंग रिज़ल्ट है। ये उन लोगों के लिए है जो डार्क ब्राउन शेड चाहते हैं, ये उन लोगों के लिए डाई नहीं है जो ब्लैक कलर चाहते हैं। अगर आप ब्लैक कलर चाहते हो तो आप इंडिगो की तरफ ही जाएं, उसकी वीडियो भी मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर रखी है, आप वहां जाकर चेक कर सकते हो। ठीक है जी, आप भी इस हर्बल डाई को बनाएं और नेचुरल ब्राउन कलर पाएं। तो फिर मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।